Good morning everyone. आज हम डिस्कस करेंगे SBI Clerk का जो नोटिफिकेशन आया है उसके regarding age criteria, education qualification और बाकी जो भी की पॉइंट्स हैं जिनका आपको ध्यान रखना है उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो जिस वैकेंसी का कैंडिडेट्स को बहुत टाइम से इंतजार था वो आ गई है SBI Clerk, ठीक है। तो अनाउंस किया गया है, तो उसको हम एक बार आ, कर लेते हैं डिस्कस कि क्या-क्या की पॉइंट्स हैं जो हमें पता होने चाहिए एंड सो ऑन। चलिए, तो सबसे पहले जैसा आप जानते हैं कि सेवन यानी बाय टुमारो, बाय टुडे सात तारीख से ये जो नोटिफिकेशन का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो एक्टिवेट हो जाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो वैकेंसीज उन्होंने बताई हैं कि किस रीजन में SBI Clerk के किस रीजन में आपके पास कितनी वैकेंसीज हैं, तो जैसे अहमदाबाद, बेंगलोर, भोपाल, तो उसके अकॉर्डिंग आप आ, देख सकते हैं। जैसे पंजाब में तो यहाँ पे जो वैकेंसीज का आगे क्राइटेरिया है एससी, एसटी, ओबीसी, उस तरह से उन्होंने बाइफर्गेट करके आपको बताया है, ठीक है। ये आप देख ही पाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो इंपॉर्टेंट है, जैसा मैंने कहा कि एज का जो क्राइटेरिया है, जो सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स को फिक्र होती है कि भाई अगर हमारी एज कम है तो या ज्यादा है तो किस एज के क्राइटेरिया में आप इसे फिल कर सकते हैं, तो वहां आप देख सकते हैं 20 से 28 साल। आप 1/8/2022 को जो आपकी एज हो वो 20 से 28 के बीच में होनी चाहिए, यानी 2 अगस्त 1994 से पहले के बॉर्न नहीं होने चाहिए एंड 1 सितंबर 2002, मतलब ये दोनों डेट इंक्लूसिव हैं। तो 20 से 28 साल, और इसको आप मतलब इस एज के बीच में अगर आप आते हैं तो आप SBI Clerk का फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि जो आप अगर फाइनल ईयर अपीयरिंग हैं या आपका रिजल्ट अवेटेड है तो वो कब तक डिक्लेयर हो जाना चाहिए। तो यहां पे मेंशन किया है एसबीआई ने कि जो आपकी क्वालिफिकेशन है 30 नवंबर 30/11/2022 में, यानी कि 30 नवंबर 2022 तक या उससे पहले आपका फाइनल रिजल्ट अनाउंस हो जाना चाहिए। नवंबर 2022 से पहले आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाना चाहिए। तो ये है, ये जो मतलब इंपॉर्टेंट दो पॉइंट्स हैं कि सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एज का क्राइटेरिया 20 से 28 है और 30 नवंबर तक आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाना चाहिए या उससे पहले ऑन 30 और या फिर 30 से पहले।
ठीक है। अब सिलेक्शन प्रोसीजर में जो प्री एग्जाम है वहां पे आपको तीन सब्जेक्ट्स पे कमांड करनी है, English, quantitative aptitude and reasoning. तो इंग्लिश तो इंग्लिश में ही होगा, बाकी जो मीडियम ऑफ एग्जाम है, जो लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी लोकल लैंग्वेज के हिसाब से या जिसमें भी आप प्रेफरेबल हैं, जो अवेलेबल है। तो यहाँ पे इंग्लिश के 30 क्वेश्चन 30 नंबर, क्वांट और रीजनिंग के 35 35 क्वेश्चंस होंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि ये सेक्शनल टाइमिंग है, यानी आपको इंग्लिश का सेक्शन खत्म करने के लिए 20 मिनट दिए जाएंगे एंड उसी तरह से आपको रीजनिंग और क्वांट का सेक्शन खत्म करने के लिए भी 30-30, आ, मतलब आ, जो 20-20 मिनट, 20-20 मिनट्स दिए जाएंगे। तो इंग्लिश के 30 क्वेश्चंस हैं, क्वांट और रीजनिंग के 35-35 मिनट तीनों के लिए 20 हैं। चलिए मेन एग्जाम में क्या होगा, जनरल या फाइनेंशियल अवेयरनेस आएगी, 50 question 50 number, English 40 question 40 marks, उसके बाद Quantitative aptitude 50 question 50 marks, reasoning में आपको और कंप्यूटर ये दोनों मिला के पूछता है, वहां पे 50 क्वेश्चन और 60 नंबर के। अब यहाँ पे अगर आप सेक्शनल टाइमिंग्स देखें तो इंग्लिश और फाइनेंशियल के लिए आपको 35 मिनट कहे गए हैं, वहीं पे क्वांट और रीजनिंग के लिए 45 each. Okay, 2 hours 40 minutes is a total composite time period. और किसी भी सवाल के लिए जो नेगेटिव मार्किंग है, जो पेनल्टी है, वो वन बाय फोर्थ है। जितने मार्क्स आपको सही करने पे मिलेंगे उसका एक चौथाई वन बाय फोर्थ वहां पे कट जाएगा। ठीक है, उसके बाद उन्होंने बताया है कि जिस भी स्टेट या यूटी से आप हैं तो किस किस लैंग्वेज में आप पेपर को अटेम्प्ट या अपीयर आप कर सकते हैं। तो English is a common to all, उसके अलावा आपको सब लैंग्वेजेस वहां पे दी गई हैं, उसके अकॉर्डिंग आपने जानना है और उसके अकॉर्डिंग आपने पढ़ना है। ठीक है जी, तो अगर आप लोकल लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं तो 10th और 12th में आपने उस लैंग्वेज को पास आउट किया हो, ये भी उन्होंने मेंशन किया है। ओके, तो मेन, आ, जो है कि 7 से जो है एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है और उसके बाद 20 से 28 की एज में आप उसे फिल कर सकते हैं। ठीक है, थर्ड, आ, इंपॉर्टेंट पॉइंट, 30 नवंबर 2022 तक आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाना चाहिए। ठीक है, ऑन या बिफोर, यानी कि उस तारीख तक या उससे पहले। और जो प्री और जो मेंस, जो मतलब एग्जाम क्राइटेरिया है वो सबसे इंपॉर्टेंट। तो प्री एग्जाम में इंग्लिश, क्वांट, रीजनिंग 30, 35, 35 और सबके लिए 20 नंबर्स हैं। ठीक है, 20 मिनट हैं सबके लिए, 20 मिनट्स फॉर ईच। और मेन एग्जाम के लिए, आ, जैसे फाइनेंशियल अवेयरनेस मैंने बताया, इंग्लिश, क्वांट और रीजनिंग। रीजनिंग के साथ ही मिलाकर वो आपसे कंप्यूटर भी पूछ लेगा। तो ऐसा नहीं करना है कि आखिरी डेट तक का वेट करना है, आ, आपने पहले ही फॉर्म को फिल कर लेना है, जिससे जितना जल्दी आप फॉर्म को फिल कर लेंगे तो उसमें क्या होता है, एंड में आते आते कई बार सर्वर बिजी होता है एंड सो ऑन, तो वो सारी चीजें आपको दिक्कत नहीं आएंगी। ओके, और जो एग्जाम है, जो टेंटेटिवली डेट अभी उन्होंने अनाउंस की है वो है नवंबर 2022 में। ठीक है, और जैसा मैंने कहा कि जो फीस और जो एप्लीकेशन जो स्टार्ट है वो सेवन से, यानी कि जो आप फीस और जो फॉर्म फिलिंग है सेवन से और ट्वेंटी सेवन के बीच में कर सकते हैं, ठीक है। और जो टेंटेटिव डेट है एग्जाम की वो क्या है, नवंबर, प्री एग्जाम की। उसके बाद जैसे प्री होगा उसके बाद वो अनाउंस करते चलेंगे कि मेंस एग्जाम उन्होंने कब लेना है, ठीक है। चलिए, so that's it for the day. और आपने इसके लिए करना क्या है, आपने अगर हमारे ऑनलाइन या ऑफलाइन कोर्स ज्वाइन करना है तो you can visit our website. Okay, thank you.